वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का studyforcivilservices में। ये है हमारी ज्योग्राफी क्लास और इसमें आज हम चर्चा करने जा रहे हैं भूमध्य तथा विषुवत रेखा के बारे में। इससे पहले की क्लास में हमने जो प्रधान मध्याह्न रेखा है उसकी बात करी थी। आज हम बात करेंगे विषुवत रेखा के बारे में। तो विषुवत रेखा पहले है क्या, पहले मैं आपको बेसिक से समझा देता हूँ। देखो ये है साथियों हमारी पृथ्वी, पहले रंग थोड़ा चेंज कर लेते हैं, ठीक है। ये है हमारी पृथ्वी, ठीक। अब इस पृथ्वी पर साथियों बहुत सारी लाइंस खींची हुई हैं, तो वो काल्पनिक रेखा जो पृथ्वी को दो बराबर हिस्सों में बांट दे बिल्कुल बीचों बीच, ठीक है। इस रेखा को हम कहते हैं जीरो डिग्री अक्षांश रेखा, और जीरो डिग्री अक्षांश रेखा को ही कहा जाता है भूमध्य रेखा। नाम से स्पष्ट है कि भूमध्य रेखा है, यानी ये वो रेखा है जो धरती के बीचों बीच से होकर के गुजरती है, तभी नाम है इसका भूमध्य रेखा, नाम से स्पष्ट है, ठीक है। अब जरा इसके बारे में जो फैक्ट है उनकी हम बात करेंगे। देखो जरा, अक्षांश समांतर पूर्व तथा पश्चिम दिशा में एक दूसरे के समांतर खींचे जाते हैं, ठीक है। उत्तरी ध्रुव तथा दक्षिणी ध्रुव के मध्य अर्थात दोनों ध्रुवों से समान दूरी पर खींची गई काल्पनिक रेखा को विषुवत वृत्त कहते हैं, जो मैंने अभी आपको बताया। भूमध्य रेखा वृत्त ग्लोब को दो बराबर हिस्सों में बांट देता है, है ना। इसकी वजह से पूरी धरती दो हिस्सों में बंट जाती है और सभी अक्षांश समांतरों से बड़ा होता है, अतः इसे बृहद वृत्त कहते हैं। यानी अगर ये हमारी धरती है और इस पर ये लाइन खींची हुई है साथियों, तो ये इस पर खींची जाने वाली सबसे लंबी लाइन है। ऑब्वियस बात है क्योंकि धरती गोल नहीं है। तो अगर आप इससे ऊपर वाली लाइन खींचोगे ना, यहाँ पर ये लाइन आपने खींची, तो ये वाली लाइन इस वाली लाइन से छोटी है कि नहीं, यानी जैसे जैसे आप इससे दूरी बढ़ाओगे लाइन छोटी होती चली जाएगी। तो सबसे बड़ी लाइन कौन सी हो गई, ये बीच वाली, यही तो बता रहा है, ठीक है। हम्म, अब देखो क्या लिखा हुआ है, विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर अक्षांश समांतरों की लंबाई उत्तर उत्तर घटती जाती है, यानी जैसे जैसे आप इससे दूरी बढ़ाओगे लंबाई घटेगी, मैंने अभी आपको दिखाया। विषुवत रेखा पर वार्षिक तापांतर सबसे कम पाया जाता है। इसका क्या मतलब है, इसका मतलब यह है कि अगर आप भूमध्य रेखा पर हो तो टेम्परेचर में आपको साल भर बहुत ज़्यादा वेरिएशन देखने को नहीं मिलेगा, यानी तापमान वही रहेगा अट्ठाईस उनतीस तीस, अट्ठाईस उनतीस तीस, हर मौसम में वही रहेगा, है ना। इकतीस बत्तीस भी हो सकता है, लेकिन आप ये, ये सोचो कि जैसा हमारे यहाँ होता है मैदानों में कि सर्दियों में तापमान चार हो गया, गर्मियों में तीस हो गया, तो ये तापांतर बहुत हो गया नहीं हो गया, सर्दियों में चार गर्मियों में तीस, तो पूरे पूरे छब्बीस डिग्री का अंतर आ गया। बट यहाँ पर ऐसा नहीं होगा, यहाँ पर चाहे आप दिसंबर में जाइए तो भी जो है आपको टेम्परेचर वही मिलेगा सत्ताईस अट्ठाईस, चाहे आप जून जुलाई में जाइए तब भी टेम्परेचर आपको वही मिलेगा सत्ताईस अट्ठाईस, तो बहुत ज़्यादा वेरिएशन नहीं आएगा, एक आध डिग्री का आ सकता है। अर्थात आगे लिखा हुआ है, अर्थात यहाँ लगभग वर्ष भर सूर्य की किरणें लंबवत पड़ने से उच्च एवं निम्न तापमान में ज़्यादा अंतर नहीं आ पाता। अब चूँकि सूर्य की किरणें हमेशा सीधी पड़ रही हैं, इस वजह से यहाँ पर कभी सर्दी नहीं पड़ती, हमेशा गर्मी पड़ती है। स्थल तथा जल पर विषुवत रेखा कुल तेरह देशों से होकर के गुजरती है, इनके नाम देख लो, ये इंपॉर्टेंट है। ब्राज़ील, इक्वाडोर, कोलंबिया, साओ टोम और Principe, Congo, Uganda, Somalia, Gabon, Congo लोकतांत्रिक गणराज्य, केन्या, इंडोनेशिया, मालदीव और किरिबाती। ये है वो तेरह देश जहाँ से होकर के गुजरती है साथियों भूमध्य रेखा, ठीक है, काफ़ी महत्वपूर्ण है, ध्यान रखना। अब देखो, भूमध्य रेखा, कर्क रेखा तथा मकर रेखा तीनों अफ्रीका महाद्वीप से होकर के गुजरती हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वो कौन सा महाद्वीप है जहाँ से होकर के तीनों रेखाएँ गुजरती हैं, तो वो है अफ्रीका महाद्वीप। और दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप से भूमध्य रेखा तथा मकर रेखा गुजरती है। तो ध्यान रखना, अफ्रीका एकमात्र ऐसा महाद्वीप है जहाँ से कर्क रेखा, भूमध्य रेखा, मकर रेखा तीनों ही होकर गुजरती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम अगली रेखाओं की बात करेंगे जो कि है कर्क रेखा एवं मकर रेखा। उत्तरी गोलार्ध में साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा को कर्क रेखा कहते हैं, ध्यान रखना, पेपर में सीधे पूछे जाने वाला प्रश्न है। यानी उत्तरी गोलार्ध में जो साढ़े तेईस डिग्री उत्तर में जो रेखा खींची जाती है उसे कहते हैं कर्क रेखा, और दक्षिणी गोलार्ध में साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण में जो रेखा खींची जाती है उसे कहा जाता है मकर रेखा, ठीक है। हम्म, कैसे खींचते हैं तो जरा मैं आपको बताता हूँ। ये है हमारी पृथ्वी, मान लिया हमने, ठीक है, एक सेकेंड, एक सेकेंड रुकिए, चलिए। तो ये है मान लीजिए हमारी पृथ्वी, ठीक है। अब पृथ्वी के बीचों बीच में ये है भूमध्य रेखा। ये जो रेखा मैं यहाँ खींच रहा हूँ ऊपर की तरफ, थोड़ा सा देख लेना, ठीक है, थोड़ा ख़राब खिंच गई, चलिए। ये जो रेखा आप देख रहे हैं ये है कर्क रेखा, और ये जो रेखा आप देख रहे हैं ये है मकर रेखा। इसका डिग्री क्या है, साढ़े तेईस उत्तरी अक्षांश, इसका है साढ़े तेईस दक्षिणी अक्षांश, ठीक है, ध्यान रखना। अब देखो, पृथ्वी के अक्षीय झुकाव तथा परिक्रमण गति के कारण पृथ्वी के गोलार्ध साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश पर कर्क रेखा 21 मार्च से सूर्य की ओर उन्मुख होना प्रारंभ करती है, यानी 21 मार्च को सूर्य कर्क रेखा पर सीधा चमकता है, ध्यान रखना, ठीक है, मतलब सॉरी सीधा नहीं चमकता, कर्क रेखा पर क्यों, भूमध्य रेखा पर सीधा चमकता है। 21 मार्च से सूर्य जो है कर्क रेखा की तरफ चलना शुरू कर देता है, ठीक है, 21 जून को सीधा चमकेगा। तीन माह के बाद 21 जून को कर्क रेखा सूर्य के ठीक सामने होती है, यानी 21 जून को सूर्य कर्क रेखा पर सीधा चमकता है, अर्थात इस स्थिति को सूर्य कर्क रेखा पर लंबवत चमकता है। 21 जून की स्थिति को कर्क संक्रांति या फिर या फिर इसको क्या क्या बोलते हैं, ग्रीष्म अयनांत कहा जाता है। ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट है, पेपर पूछा गया है। कर्क रेखा विश्व के जिन देशों से होकर गुजरती है वो इस प्रकार है: Hawaii, Bahamas, Mauritania, Algeria, Myanmar, Oman, Mexico, Mali, USA, UAE, Bangladesh, चीन, भारत, मिस्र, नाइजर, लीबिया, सऊदी अरब, चाड और ताइवान। ठीक है, और मकर रेखा की बात करें तो मैंने आपको पहले बताया मकर रेखा क्या है। मकर रेखा है भैया कि वो रेखा जो कि साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश से होकर के जाती है, और ये किन देशों से गुजरती है उनके भी नाम देख लो। ठीक है, ये देखो, तो वो है Brazil, Paraguay, Argentina, Chile, French Polynesia, Botswana, Australia, Madagascar, Mozambique, दक्षिण अफ्रीका, टोंगा और नामीबिया। ये सवाल यहाँ से पेपर में पूछता है कि बताइए किस देश से होकर के नहीं गुजरती है। ठीक है, इस तरीके से सवाल आएगा, या फिर किन किन देशों से होकर गुजरती है, इस तरीके से भी आ सकता है। तो ध्यान रखना, ये हमें याद रखना है, कर्क रेखा, मकर रेखा और भूमध्य रेखा किन किन देशों से होकर के गुजरती है। तो साथियों ये हुआ आज का वीडियो, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।